हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं कि सामाजिक विज्ञान में वन मार्क्स और थ्री एंड फोर मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, तो आज हम चैप्टर वन विकास से वन मार्क्स क्वेश्चन की डिस्कशन करेंगे और यह भी बताएंगे कि कौन सी क्वेश्चन किस ईयर में आई थी। तो चलिए शुरू करते हैं। विकास अध्याय एक, one marks question. Number one, विकास से आप क्या समझते हैं? ये क्वेश्चन 2013 में आई थी। वन मार्क्स के लिए हम लिख सकते हैं, विकास का अर्थ प्रगति, उन्नति, अच्छा जीवन, कल्याण आदि है। सेकंड क्वेश्चन, हमारे देश में विकासात्मक लक्ष्य क्या होने चाहिए? ये क्वेश्चन 2009 और 2014 में आई थी। आंसर, हमारे देश में विकासात्मक लक्ष्य गरीबी खत्म करना, पर्यावरण की रक्षा, आर्थिक असमानता को कम करना और सबके लिए शांति और न्याय सुनिश्चित करना होने चाहिए। थर्ड क्वेश्चन, धारणीयता का विषय विकास के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? ये क्वेश्चन 2019 में आई थी। आंसर, धारणीयता का विषय विकास के लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि विकास का मतलब केवल वर्तमान को खुशहाल बनाना ही नहीं है, बल्कि आने वाली पीढ़ियों के लिए एक बेहतर भविष्य बनाना भी है। क्वेश्चन नंबर फोर, पर्यावरण में गिरावट के लिए एक उदाहरण दीजिए जो आपने अपने आसपास देखे हो। ये क्वेश्चन 2020 में आई थी। पर्यावरण में गिरावट के उदाहरण, नंबर वन, भूजल के स्तर में गिरावट। नंबर दो, ओजोन परत की कमी। नंबर थ्री, वनों में कटौती की जा रही है। यहाँ मैंने तीन ऑप्शन दे दिया है, आप कोई भी इसमें से एक दे सकते हैं वन मार्क्स के लिए। भारत के लोगों द्वारा ऊर्जा के किन स्रोतों का प्रयोग किया जाता है? ये क्वेश्चन 2012 और 2015 में आई थी। भारत के लोगों द्वारा ऊर्जा के निम्नलिखित स्रोतों का प्रयोग किया जाता है: ताप विद्युत, जल विद्युत, पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल इत्यादि। प्रति व्यक्ति आय से आप क्या समझते हैं? ये क्वेश्चन 2011 और 2016 में आई थी। किसी भी देश के कुल राष्ट्रीय आय को जब उस देश के कुल जनसंख्या से विभाजित किया जाता है तो उसे प्रति व्यक्ति आय कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हम औसत का प्रयोग क्यों करते हैं? ये क्वेश्चन 2017 और 2020 में आई थी।
आंसर, हम औसत का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि दो देशों की आर्थिक स्थिति को जानने का यह सबसे अधिक सरल मापदंड है। किसी देश की आय को यदि उसकी कुल जनसंख्या से विभाजित कर दिया जाए तो हमें उसकी औसत आय प्राप्त हो जाती है। क्वेश्चन नंबर एट, राष्ट्रीय आय की परिभाषा दीजिए। ये क्वेश्चन 2018 में आई थी। वन मार्क्स के लिए हम लोग लिख सकते हैं कि तीनों क्षेत्रकों से प्राप्त वस्तुओं और सेवाओं के अंतिम योगफल को राष्ट्रीय आय कहते हैं। और अब लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, एक उदाहरण दीजिए जहां स्थितियों की तुलना के लिए औसत का प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन 2019 का है। हम औसत का प्रयोग आय की तुलना करने के लिए करते हैं। आय की तुलना दो व्यक्ति, दो राज्य, दो देशों के बीच हो सकती है। ये टोटल नाइन क्वेश्चन हैं जो कि वन मार्क्स के हैं। अगले वीडियो में हम लोग थ्री एंड फोर मार्क्स के क्वेश्चन के बारे में डिस्कशन करेंगे। वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स ग्रुप में ताकि इसका लाभ दूसरे बच्चों को भी मिल सके।